ITI ELECTRICAL ADVENTURE channel में दोस्तों आपका स्वागत है। इस बार देखिए west central railway W C R के लिए यहाँ पे एक वैकेंसी निकल के आई है, जिसे हम वेस्ट सेंट्रल रेलवे के नाम से जानते हैं। ठीक है, जो भोपाल के मध्य कार्यालय, जो कार्यालय भोपाल में इसका है। ठीक है, तो रिक्रूटमेंट संख्या की बात करें तो यहाँ पर रिक्रूटमेंट संख्या यहाँ पे इन्होंने दे रखी है, यहाँ पे दे रखी है। देखिए भोपाल भर्ती प्रशिक्षण 2020 और एक अधिसूचना यहाँ पे इन्होंने जारी रख रखा है, क्रमांक संख्या डाल दिया है। और स्टार्टिंग डेट फॉर्म की स्टार्टिंग डेट, डेट आपकी जो है मार्च सन 2001 मार्च सन 2021 से लगा के 30 मार्च सन 2021 तक, मैंने टोटल एक मतलब 30 दिन का इन्होंने समय आपको दिया है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। और अगर आपने हाल ही में ITI और डिप्लोमा सॉरी ITI और हाई स्कूल किया है तो यहाँ पे आप और प्लस ट्वेल्थ किया है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए क्या क्या योग्यता होती है, दो प्रकार के अप्रेंटिस आपके होते हैं, एक ITI के बाद अप्रेंटिस होता है, एक टेन प्लस टू के बाद अप्रेंटिस होता है। तो यहाँ पे इन्होंने देखिए जो अप्रेंटिस एक्ट अप्रेंटिस एक्ट 1961 के तहत इन्होंने कहा है कि जैसे मान लीजिए फीटर का, तो ये फीटर टेन प्लस टू है, ठीक है, ठीक है, टेन प्लस टू है तभी अप्रेंटिस कर सकता है। अगर ten plus I T I, I T I है तभी वो लोग क्या कर सकता है, अप्रेंटिस यहाँ पे ये कर सकता है। ठीक है, अप्रेंटिस ITI आपका या तो एस सी बी टी का होना चाहिए या तो एन सी बी टी का, दोनों यहाँ पे चलेगा। ठीक है, दोनों में पास होना जरूरी है। ये अगर आप इंटर के छात्र हैं तब भी इसको आप यहाँ से अप्रेंटिस कर सकते हैं एक साल के लिए। ठीक है, अगर अप्रेंटिस आप इससे कर लेते हैं रेलवे से तो आपका जब ग्रुप डी की जो वैकेंसी आती है उसके लिए बहुत फ़ायदा करता है ये अप्रेंटिस। ठीक है, नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो फीटर की नंबर ऑफ पोस्ट टोटल यहाँ पे है, इन्होंने दे रखी है। कुछ सीटों की संख्या इन्होंने 45 दे रखी है, जो पूरा इनकी ट्रेनिंग की अवधि एक वर्ष होगी। हाँ, मैं पहले बता दूं कि इस वीडियो में हम लोग इसका सिलेक्शन प्रोसेस और फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, अप्लाई करने के बाद हार्ड कॉपी सबमिट करनी है, क्या करनी है, सारी सा-, सारी बातों पर हम डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, तो आप वीडियो में बने रहिएगा और एक एक टॉपिक को समझ लीजिएगा, नहीं तो थोड़ी सी मिस्टेक करेंगे तो आप इसका आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। ठीक है, तो इसका क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, क्या एग्जाम होगा कि नहीं होगा, सबके बारे में हम लोग चर्चा करते रहेंगे। ठीक है, इस तरह गैस बिल्डर के लिए 28 सीट है, इलेक्ट्रीशियन के लिए 18 सीट है, सभी के लिए आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, अलग अलग सबका दे रखा है, लेकिन सबके लिए टेन प्लस टू या टेन प्लस ITI मांग रखा है। ठीक है, बहुत से यहाँ पे दिए हैं, आप लोग नोटिफिकेशन को निकाल कर पढ़ लीजिए एक बार। मैं मुख्य मुख्य टॉपिक पे बात करेंगे। ठीक है, तो वो आयु सीमा की बात करें तो आयु सीमा सीमा आपको यहाँ बात करें तो आयु सीमा इन्होंने दे रखा है आपके, आयु सीमा इन्होंने दे रखा है पंद्रह वर्ष से चौबीस वर्ष, ठीक है, पंद्रह वर्ष से चौबीस वर्ष है। अगर आपका मान लीजिए पंद्रह वर्ष वर्ष आपकी अठारह वर्ष की आयु नहीं की है तो आपके अभिभावक के द्वारा इसका कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा, ठीक है। तो अभी इसके बारे में भी समझाऊंगा कि जिसे इसे पंद्रह वर्ष का जिसे माइनर कहा जाएगा, ठीक है, और चौबीस वर्ष को हम लोग मेजर कहते हैं, ठीक है। तो अन्य वर्ष अन्य लोगों के लिए जो आप कैटेगरी वाइज जो छूट मिलता है, इस कैटेगरी वाइज छूट भी इन्होंने यहाँ पे कंसीडर किया हुआ है। अगर जो एस सी एस टी उनके लिए पाँच, ओ बी सी के लिए तीन, पी डब्ल्यू डी के लिए, पी डब्ल्यू के लिए आप यहाँ पे दस वर्ष दिया गया है। भूतपूर्व सैनिक को भी दस वर्ष यहाँ पे दिया गया। आवेदन फीस की बात करें, आवेदन फीस है जो आपका सौ रुपये है और पोर्टल जो जिस पोर्टल से आप करेंगे वो सत्तर रुपये प्लस जीएसटी, यानी एक सौ सत्तर रुपया प्लस यानी जीएसटी आपको जोड़ के यहाँ पे शुल्क भरना पड़ेगा। यही अगर कोई दिव्यांग है, ठीक है, अगर वही कोई दिव्यांग है तो उसका उसका शुल्क नहीं देना है, लेकिन पोर्टल का शुल्क सभी को देना है। जो पोर्टल का जो सत्तर रुपया प्लस जीएसटी वो सबको देना है, ठीक है। यहाँ पे सबके लिए अलग कैटेगरी वाला दे दिया है, ठीक है। तो दे रखा है इन्होंने शारीरिक दिव्यांग पूरा मतलब वेल्डर, इलेक्ट्रीशियन सबके लिए कि, किस ट्रेड में किस डिसेबिलिटी यानी किस दिव्यांग व्यक्ति की ज़रूरत है उसके लिए यहाँ पे इन्होंने अलग अलग यहाँ पे दे रखा है कि इलेक्ट्रीशियन वेल्डर के लिए हेयरिंग यानी जो जो सुनाई नहीं देता वो भी यहाँ पे रह सकता है, लोकोमोटर डिसेबल, ये मतलब सबके लिए अलग अलग यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। और यहाँ पे इन्होंने दे दिया अगर किसी एक कैटेगरी का अगर उम्मीदवार हमें नहीं मिलता है तो उसकी सीट हम लोग दूसरे कैटेगरी के उम्मीदवार डाल के भर लेंगे, ठीक है। कोई दिव्यांग है अगर उस जैसे वैकेंसी यहाँ पे निकले गई है हियरिंग इम्पेयरेंस, अगर कान के सुनने वाला अगर नहीं, नहीं सुनने वाला अगर व्यक्ति अगर नहीं मिला तो किसी और कैटेगरी का व्यक्ति इसमें हम लोग रख के इस क्या करेंगे, इसके कोटे को पूरा करेंगे। अगर इसी तरह अगर मान लीजिए कोई एस टी एस टी है, एस सी और एस एस टी है, अगर इनकी सीट खाली जा रही है तो एस टी वाला एस सी में चला जाएगा, अगर एस सी वाला रहेगा तो एस टी में चला जाएगा। लेकिन हाँ, जब ये एस सी एस टी दोनों नहीं मिलते तो यहाँ पे हम ओ बी सी डाल देंगे। अगर ओ बी सी भी नहीं मिलते हैं तो हम लोग अनरिजर्व कैटेगरी वाले को हम इसमें रखेंगे, ठीक है, अगर ऐसे होता है तब, ठीक है। इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए भी यहाँ पे दस परसेंट दिया गया है। चिकित्सा शरीर यहाँ पे देखिए आपका चिकित्सा के लिए जब जिस उम्मीदवारों को वहाँ पे बुलाया जाएगा, ठीक है, जिस उम्मीदवार को बुलाया जाएगा जिसका सिलेक्शन हो जाएगा उन्हें क्या करना है, वो मेडिकल नहीं कराएगा। आप अपने यहाँ से मेडिकल, मेडिकल से जो सरकारी आपके यहाँ विद्यालय है, सॉरी जो भी सरकारी अस्पताल है वहाँ से आप लोग अपना मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा के यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे ये सात नंबर वेन्यू से यहाँ पे यही दिया गया है।
फिर है यहाँ पे देखिए, अगर आपने दिया है तो यहाँ पे मुहर वुहर का पूरा सील आपको यहाँ पे रहना चाहिए, मुहर रहना चाहिए। और वो कहाँ का उम्मीदवार होना चाहिए कि जिससे केंद्रीय राज्य सरकार के अधिकतम अधिक डॉक्टर राजपथ द्वारा उम्मीद सत्यापित फोटो के साथ मुहर होनी चाहिए। और सहायक सर्जन के पद से नीचे का ना हो, सहायक सर्जन असिस्टेंट सर्जन के नीचे का पद का नहीं होना चाहिए, इसके ऊपर के पद का होना चाहिए। आवेदन का तरीका क्या है? आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार का ये जो यहाँ पे वेबसाइट दी गई है W W dot M P O online dot dot go government dot in पे पे जाना, फिर होम पेज पे जाना है। अब देखिए पूरा प्रोसेस दिया, होम पेज पे जाना है, उसके बाद यहाँ पे नागरिक सेवा पे जाना, फिर आवेदन न्यूनतम सूचना पे क्लिक करके क्या आपको यहाँ पे आवेदन करना प्रारंभ कर देना है, ठीक है। और यहाँ आवेदन करने के लिए आपको सबसे महत्वपूर्ण जरूरी है आधार कार्ड। अगर आपका आधार कार्ड नहीं है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आपको आधार कार्ड होना जरूरी है। अगर मान लीजिए आपका आधार कार्ड नहीं है तो आप आधार कार्ड को ऑनलाइन कर लीजिए। जैसे ही आधार को आप ऑनलाइन कर लेते हैं तो एक आपको नंबर मिल जाता है, ठीक है, जिसे हम लोग इनरोलमेंट आईडी कहते हैं। वो इनरोलमेंट आईडी जब जब स्लिप हमको आधार कार्ड अप्लाई करते हैं एक स्लिप मिलता है, उस पर इनरोलमेंट आईडी होता है, वो वाला हम नंबर डाल देंगे तभी हमारा काम चल जाएगा। लेकिन आधार कार्ड होना मस्ट है इस अप्रेंटिस के लिए, ठीक है। और इन्होंने साफ साफ कहा है कि आपके जो भी उम्मीदवार हैं वो अपना नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, ITI और हाई स्कूल प्रमाण पत्र जो भी है सबका सेम होना चाहिए, और भिन्न रहा तो उसकी उम्मीदवारी को क्या किया जाएगा, निरस्त कर दिया। कहीं कहीं होता है कि हाई स्कूल में कुछ और रहता है, ITI में कुछ और रहता है, इंटर में कुछ और रहता है, नामों में अगर गड़बड़ी है तो ऐसा नहीं चलेगा। आपको नाम को क्या होना चाहिए, आपका सभी का सेम सेम होना चाहिए, नहीं तो उम्मीदवारी आपको क्या किया जाएगा, क्या आपको किया जाएगा, नष्ट किया जाएगा, निरस्त कर दिया जाएगा। साथ ही इन्होंने एक और हिदायत दी है कि अगर एक ही उम्मीदवार है वो क्या कर रहा है, कई ईमेल आईडी से और कई मोबाइल नंबर से एक ही से कई आवेदन क्या करता है, यहाँ पे भरता है, यानी कई एप्लीकेशन डालता है, ठीक है, अप्रेंटिस के लिए, तो उस उम्मीदवार की उम्मीदवारी को क्या कर दिया जाएगा, निरस्त कर दिया जाएगा, अगर एक ही उम्मीदवार कई बार एक फॉर्म को अप्लाई करता है तो, ठीक है। तो ये भी आप विशेष ध्यान रखिएगा। फिर आगे बात करते क्या है, चयन की उम्मीदवार का चयन कैसे किया जाएगा। सबसे बड़ा क्वेश्चन यही आपका बनता है कि उम्मीदवार का चयन कैसे किया। उम्मीदवार का यहाँ पे चयन आपका दसवीं के प्राप्त जो दसवां में आपका जो अंक परसेंटेज होगा उसी के अनुरूप आपका यहाँ पे चयन किया जाएगा। अगर उसी के अनुरूप आपका यहाँ पे चयन किया जाएगा। ITI के मार्क से, इंटर के मार्क से यहाँ से कोई मतलब नहीं है। सिर्फ आपके दसवां में हाई स्कूल में जितना मार्क है उसी के परसेंटेज से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सबका यहाँ पे चयन किया जाएगा। कोई मौखिक परीक्षा मेरिट लिस्ट कुछ नहीं है, केवल बस हाई हाई स्कूल के आपके प्राप्तांक के अनुसार ही आपका मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। अगर मान लीजिए यहाँ पे इन्होंने कहा है कि अगर कोई भी विषय है सी जी पी ए डी, जैसे सी जी पी ए प्रणाली है जो जो हमारे सीबीएसई वाले कैंडिडेट होते हैं उनके सीजीपीए प्रणाली होती है, उनके लिए भी यहाँ पे दर्शाया गया है, उनके लिए कोई भी दिक्कत नहीं है। और कहा कि दो, अगर दो उम्मीदवार हैं उनका अंक समान है, तो जैसे मान लीजिए दो उम्मीदवार हैं, दोनों का मान लीजिए साठ साठ परसेंट है, दो उम्मीदवार हैं, इसका भी साठ है, इसका भी साठ है, तो इसका भी साठ जब इसका भी साठ है, तो इसके लिए हम लोग क्या कर तो क्या करेंगे, जिस कैंडिडेट की उम्र ज़्यादा है इसको हम चयन करेंगे। और दोनों का ये भी सेम निकलता है तो सबसे पहले किसी ने हाई स्कूल पास किया उसको हम लोग उसका सिलेक्शन करेंगे, या तो जो उम्र में बड़ा रहेगा उसको करेंगे, ठीक है। ऐसे ऐसे इन्होंने पहले प्रावधान दे रखा है, अगर कोई ऐसा आता है तो उसको उसको कैसे निपटा जाए, ठीक। यदि दो उम्मीदवारों ने समान अंक प्राप्त किए तो बढ़ती उम्र, बड़ी उम्र को वाले को दी जाए, ठीक है। यदि अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवार को निर्धारित संख्या उपलब्ध न हो तो संख्या अनुसूचित जनजाति, मतलब वही है ऊपर जो मैंने आपको बताया था कि अगर कोई संख्या जैसे मान लीजिए एससी के लिए, चाहे एसटी के लिए, चाहे ओबीसी के लिए, वो ओबीसी के लिए कुछ क्या होती है, सीटें आपकी रिजर्व होती है। जो सीटें रिजर्व होती हैं, अगर यहाँ पे एससी का कैंडिडेट नहीं पहुँचा, ओबीसी का कैंडिडेट नहीं पहुँचा, तो जो भी कैंडिडेट आपके जनरल के हैं, चाहे किसी भी कैटेगरी के, इसमें क्या किया जाता है, भर लिया जाता है। लेकिन कोशिश किया जाता है कि अगर एससी का अगर बंदा है, एससी की एससी की अगर खाली है तो उस वहाँ पे हम लोग एसटी का हम लोग भरते हैं। जहाँ एसटी खाली है तो एससी का भरने की कोशिश किया जाएगा। अगर दोनों उम्मीदवार नहीं पहुँचेंगे तब जाके वहाँ पे ओबीसी के उम्मीदवारों को यहाँ पे लिया जाएगा, ठीक है। और चे और ई एस डब्ल्यू के लिए भी इन्होंने कहा कि हमने अलग से रिक्त सीटों का अनुबंध किया रखा है। दूसरा फिर इन्होंने कहा कि यहाँ पे जो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए होंगे वो डेढ़ गुना डेढ़ गुना उम्मीदवारों को लिया जाएगा, ठीक है। जो भी आपके उम्मीदवार रहेंगे डेढ़ गुना लिया जाएगा उन्हें, ठीक है। जो भी उम्मीदवार हैं आपके डेढ़ गुना आपके उम्मीदवार उम्मीदवारों को यहाँ पे लिया जाएगा, ठीक है। और उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा। जिनका भी वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम होगा उनको क्या किया जाएगा, वहाँ से निष्का निरस्त कर दिया जाएगी, उनकी उम्मीदवारी निरस्त कर दी जाएगी, ठीक है। बुलाए बुलाने के लिए ये लोग अपने वेबसाइट पे आपको क्या करेंगे कि वेब मतलब कि जो भी आपका जब आपका वेरिफिकेशन होगा तो अपने वेबसाइट पे वो लोग डेटा को अपलोड कर देंगे कि कब आपका किया जाएगा वेरिफिकेशन। फिर है इन्होंने दे रखा है यहाँ पे दस्तावेज के सत्यापन के लिए जो आप आने आएंगे जाएंगे उसका कोई भत्ता आपको दिया नहीं जाएगा, ट्रेवलिंग डी ए टी ए आपको कोई अलाउंस नहीं मिलेगा। आप अपने पैसे से आएंगे और ख़ुद अपना वेरिफिकेशन करा के जाएंगे। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो या नहीं होता है तो आपको कोई भुगतान नहीं किया जाएगा, ठीक है। अपलोड करने के लिए इन्होंने कहा कि आपको क्या क्या आपको जब जब फार्म को भरते हैं, अप्लाई करते हैं तो क्या क्या आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो इन्होंने कहा कि हाई स्कूल का अंक प्रमाण पत्र, फिर सर्टिफिकेट, फिर ITI द्वारा सर्टिफिकेट और अंक प्रमाण पत्र, फिर आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो भी चाहिए। अगर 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 आप दिव्यांग हैं तो उसका भी चाहिए आपको प्रमाण पत्र। अगर सैनिक या भूतपूर्व सैनिक उसका भी निर्धारित आवेदन करना चाहिए, कोटे के विरुद्ध है अविरुद्ध है तो वो भी आपको अपलोड करना सर्टिफिकेट। अगर आपके पास ये असिस्टेंट ट्रेड के लिए tenth plus ten plus two के लिए यहाँ पे वो भी आपको जो भी सर्टिफिकेट आपको देना है टेन प्लस टू के लिए, ठीक है। उस ये आपको अप्लाई करने के बाद या उससे पहले आपको अपना सबसे पहले रजिस्ट्रेशन किस पे करना होगा, आपको या तो पहले भी कर सकते हैं बाद में कर सकते हैं। अप्रेंटिसशिप गवर्नमेंट पे जाइए और अपना क्या करना है, आवेदन कर दीजिए, ठीक है, आवेदन कर दीजिए। इसको आवेदन अप्रेंटिसशिप शिप डॉट कॉम पे जाना है और अपना आवेदन करना। वो तो पहले आप देखिए, आप अब भोपाल की जो आपकी रेलवे थी उसके साइट पे पहले आपने किया है अपलोड, लेकिन ये आपकी अप्रेंटिसशिप के लिए जो आपकी अप्रेंटिसशिप होती है, चाहे प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट सेक्टर में हो, सभी का अप्रेंटिसशिप आपका जो भी फॉर्म होता है अप्रेंटिसशिप गवर्नमेंट डॉट कॉम से ही होता है, ठीक है, गवर्नमेंट डॉट इन से ही होता है। और आपका सर्टिफिकेट भी यहीं से जनरेट होगा। अगर आप ऑनलाइन सर्टिफिकेट आप डाउनलोड करना चाहेंगे तो आपको सर्टिफिकेट भी यहीं से आपको जनरेट होता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इन्होंने दिया प्रोसेस की, की, कि पर प्रोसेस आपको क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है। तो जब यहाँ पे जाएंगे आप तो अप्रेंटिस मेनू खुलेगी, ठीक है। उसके अंदर अप्रेंटिस जब मेन्यू खुलती है तो apply for apprenticeship option click करेंगे, ठीक है। जैसे अपने अप्रेंटिसशिप का पहले आवेदन कर रखा है तो अप्रेंटिसशिप क्या करना है, आपको अप्लाई ऑप्शन क्लिक करना है। फिर उसके बाद जब उसके अंदर जब जाएंगे तो आपको रीजन चूज करना होता है, जैसे कि हैदराबाद है, कि मध्य प्रदेश है, लखनऊ है, कानपुर है, तो सबका अलग अलग है। तो इसका है जो मध्य प्रदेश है, भोपाल का रीजन है, इस रीजन को आप टच करेंगे। इस रीजन में आपको देखिए जो भी प्राइवेट सेक्टर के जो कंपनियां हैं, जो गवर्नमेंट सेक्टर के हैं, सेमी गवर्नमेंट सेक्टर के हैं, सभी का नाम खुल जाएगा। तो उसके बाद आपको ये वाला चूज करना है, चीफ वर्कशॉप मैनेजर, ये वाला आपको कोच रिहेबिलिटेशन वर्कशॉप, इसको आप ओके करेंगे तो ये आपको जब देखिएगा तो उसको आप टच करेंगे तो ये आपका अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। इस तरह आप यहाँ पे इसको इसको करने के बाद इसको करना अति आवश्यक है, नहीं तो आप, आप अप्लाई आप कर देंगे, ठीक है। अब क्या इन्होंने कहा है कि जो भी जब आप वेरिफिकेशन के लिए आए तो जो आपका जाति प्रमाण पत्र है वो कब का बना होना चाहिए, कम से कम कब का लास्ट डेट यानी एक चार सन दो हज़ार बीस के पहले करना चाहिए, इधर का चाहिए, चाहे ओबीसी हो चाहे ई एस डब्ल्यू हो, ठीक है। इनको लिए यही दिया एक दस एक एक चार सन दो हज़ार बीस से पुराना आपका नहीं होना चाहिए। ये चाहिए आपका क्या, यहाँ पे आपका एक ये आपका कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए। फोटो सत्यापित पहचान पत्र सूची के लिए आधार कार्ड, मतदान पर ड्राइविंग लाइसेंस सब होना चाहिए। नहीं सबसे मस्ट आपका यहाँ पे आधार कार्ड को इन्होंने दिया है, प्राथमिकता दी है, तो आधार कार्ड आपको रहना अति आवश्यक है, ठीक है। इन्होंने पहले क्या दिया है कि अगर आप अप्रेंटिसशिप अगर आप लेते तो आपके लिए हॉस्टल आवास नहीं प्रदान किया जाएगा उन्नीस सौ इकसठ के अनुसार, ठीक है। अगर अप्रेंटिस अगर आप पास करते हैं तो रेलवे में आपकी नियुक्ति की कोई गारंटी नहीं है। यह एक अप्रेंटिस उन्नीस सौ इकसठ के तहत एक व्यापारिक प्रशिक्षण कार्यक्रम है। कार्यक्रम क्या है, आप एक साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट है, आपको एक साल का कॉन्ट्रैक्ट है, एक साल में आपको अप्रेंटिस कंप्लीट कराया जाएगा, आपका एग्जाम लिया जाएगा और एग्जाम लेके आपको एक सर्टिफिकेट देके छोड़ दिया जाएगा कि आपने अप्रेंटिस यहाँ यहाँ से कर लिया है, ठीक है। उसके लिए कोई प्रावधान नहीं है। और साथ ही इनका स्टाइपेंड की बात करें, स्टाइपेंड की बात करते स्टाइपेंड का यहाँ पे कोई भी इन्होंने प्रावधान नहीं दिया कि स्टाइपेंड में आपको इतने रुपए आपको मिलेंगे। स्टाइपेंड के लिए कोई इन्होंने नहीं दिया कि स्टाइपेंड के रूप में आपको इतना रुपए मिलेगा, ठीक है। आवेदन करने के बाद आपको क्या करना है, जो भी जो भी आपका हार्ड कॉपी निकलेगा इसे भोपाल पे यहाँ पे क्या करना है, सेंड कर देना है, ठीक है। तो जो भी आपको अगर क्वेश्चन होगा तो आप इसे आसानी से हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में हम जरूर जवाब देंगे, ठीक है। आज के लिए इतना, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वैकेंसी में।